हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो भाई जैसा कि आप सब लोग जानते हो, ठंड आ चुकी है और आहिस्ता आहिस्ता ठंड बढ़ती जा रही है और विंटर अब आ चुका है। और इस समय सबसे बड़ा चैलेंज है आपके लिए सुबह चार बजे उठना। ब्रह्मचर्य पालन में इस समय सबसे बड़ा चैलेंज होने वाला है ये चार बजे उठने का। बहुत ज़्यादा आपको आलस आएगा, लिहाफ गद्दों की गर्मी में आपसे नहीं उठा जाएगा। मुझे बहुत सारे प्रॉब्लम अभी से ही आने लगे हैं इस बात को लेकर कि हम नहीं उठ पाते। बहुत से प्रॉब्लम आ रहे हैं। कईयों का ये कहना है घर वाले मना करते हैं, नहीं उठने देते, क्योंकि भाई ठंड अब ज़्यादा है और फिर ठंड लग गई तो नुकसान होगा, बीमार पड़ जाओगे। और जैसे कि मौसम बदल रहा है तो इस टाइम तो भाई ज़ुकाम वगैरह सबको हो ही जाता है। तो इसी से ही बचने के लिए घर वाले भी मना करते हैं। बहुत सारे मेरे भाइयों की प्रॉब्लम है सुबह चार बजे नहीं उठने की। तो उन्हीं के लिए आज मैं ये नई दिनचर्या लेकर आया हूँ, जिसका इस्तेमाल करके आप ब्रह्मचर्य से वही फ़ायदे पा सकते हो, कोई नुकसान आपको नहीं होगा। पर ये दिनचर्या बस ठंड के लिए है आपके लिए, या फिर उन लोगों के लिए जिनकी कोई मजबूरी है, जो नहीं उठ पाते, सिर्फ उन लोगों के लिए है। ठंड ज़्यादा बढ़ जाना और फिर मजबूरी होना, ये दो ही वजह की वजह से मैं ये दिनचर्या बना रहा हूँ। और इस दिनचर्या का मैं भी यूज़ करता हूँ। किस लिए? क्योंकि जब ज़्यादा ठंड होती है और फरवरी से जनवरी से फरवरी के बीच सबसे ज़्यादा ठंड होती है, और तब जाके मैं भी अपनी दिनचर्या बदल लेता हूँ, इस दिनचर्या का यूज़ करता हूँ। और मैंने खुद का एक्सपेरिमेंट बनाया है ये, और इससे मुझे कोई नुकसान नहीं हुआ है, कोई भी नुकसान नहीं हुआ, वही फ़ायदे मिले हैं, वही सब कुछ रहा मेरे साथ, कुछ नहीं बदला। और आप भी यूज़ कर सकते हो। और मैं सबसे पहले बात करूँगा सुबह चार बजे उठने की। मेरे भाई देखो, जो लोग उठ सकते हैं सुबह चार बजे, कोई मजबूरी नहीं है, वो लोग उठ जाएं, ज़रूरी है मेरे भाई। ब्रह्मचर्य का सबसे बड़ा और कड़ा नियम है सुबह चार बजे ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाना। ये कड़ा नियम है मेरे भाई, इसको बदला नहीं जा सकता, ठीक है ना। पर मैंने एक्सपेरिमेंट किया, मुझे कोई नुकसान नहीं हुआ, तो इसी वजह से मैं आपको बता रहा हूँ ये नई दिनचर्या। पर चार बजे उठना ज़रूरी है भाई, जो लोग उठ सकते हैं वो उठें। अगर कामयाब होना है, कुछ पाना है तो कुछ खोना पड़ेगा। तो उठो भाई, इस आलस को छोड़ो, नींद को गोली मारो और सुबह चार बजे उठ जाओ, उठ जाओ, ज़रूरी है। अक्षय कुमार भी भाई सुबह चार बजे ही उठ जाते हैं, चाहे ठंड हो चाहे गर्मी, वो भी चार बजे उठ जाते हैं। अपनी दिनचर्या चार बजे से शुरू कर देते हैं, सूरज निकलने से पहले। उनके पास किस चीज़ की कमी है? किसी चीज़ की कमी नहीं है, करोड़पति हैं वो, फिर भी अपनी दिनचर्या चार बजे से शुरू कर देते हैं, क्योंकि भाई इस समय ही सबसे ज़्यादा अच्छी हवा चलती है और एक अलग ही शक्ति आपके अंदर आती है इस समय उठने से। बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको चार बजे ब्रह्म मुहूर्त में उठने से ही मिलता है। पर अगर मजबूरी है तो कोई दिक्कत नहीं है मेरे भाई, घबराने वाली बात भी नहीं है। सिर्फ महीने से दो महीने के लिए ही आपको ये नई दिनचर्या का इस्तेमाल करना है और कोई नुकसान नहीं होगा। और मैं अभी करता हूँ, अब बात करता हूँ इस नई दिनचर्या की। देखो भाई, नई दिनचर्या कुछ ऐसे है, आपको रात को लास्ट दस बजे तक सो जाना है। जैसा कि मैं कहता हूँ, लास्ट दस बजे तक आधे घंटे पहले दूध पीना है एक गिलास और सो जाना है। और उससे पहले भी आपको पूजा पाठ करना है या फिर कुछ अच्छा पढ़ना है, कोई बुक पढ़नी है, तभी जाके सोना है। आपका मन शांत होगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा और ठंड के अंदर जल्दी नींद भी आ जाती है। तो ठीक है भाई, रात में लास्ट दस बजे तक सो जाना। अब बात रही सुबह उठने की, तो साढ़े चार से पाँच बजे के बीच आपको सुबह उठ जाना है। लास्ट पाँच बजे तक कहूँगा मैं, आपको उठ जाना है पाँच बजे तक। ऐसा ना हो आप पाँच बजे भी उठ रहे हो तो भी आपको आलस आ रहा है, गर्मी मिल रही है, लिहाफ गद्दों की नहीं उठ पा रहे हैं। नहीं मेरे भाई, आलस मत करना, अलार्म लगा देना पाँच बजे का और बिल्कुल उठ उठ के खड़े हो जाना और अपनी दिनचर्या शुरू कर देना सुबह पाँच बजे से। अब बात करूँ योग प्राणायाम मेडिटेशन की, तो ये डे बाय डे करना है। जैसे कि आज आपने प्राणायाम कर लिया, अगले अगले दिन योगा कर लिया, उससे अगले दिन मेडिटेशन कर लिया, ध्यान लगा लिया, और पंद्रह से बीस मिनट तक आपको ये चीज़ें करनी है। और इनके बाद बात करूँ एक्सरसाइज की, तो एक्सरसाइज आपको डेली करनी है, कोई बदलाव नहीं है। एक्सरसाइज आपको आधे घंटे डेली करनी होगी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे आपके अंदर चुस्ती फुर्ती रहती है और आलस नहीं आता। तो प्राणायाम मेडिटेशन के बाद आधे घंटे आपको एक्सरसाइज करनी है। ठीक है भाई, यही है दिनचर्या। और इसके बाद एक्सरसाइज के बाद आपके लिए डाइट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। महंगी डाइट मत लो, सस्ती डाइट ले लो भाई। दो केले एक गिलास दूध ले लो एक्सरसाइज के बाद। रात में चने भिगो के रख दो, सुबह खा लो, इससे आपको ताकत भी मिलती है और प्रोटीन भी मिलता है। नहार मुँह चने खा लो, काले चने रात में भिगो के रख दो और सुबह खा लो उनको एक्सरसाइज के बाद। पनीर भी खा सकते हो आप, इसमें भी बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है। इन सब चीज़ों से आपकी हेल्थ बढ़ेगी, आपका वज़न बढ़ेगा भाई। इन सब चीज़ों से बहुत ज़बरदस्त वाली डाइट आपको बता रहा हूँ और इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इस वाली डाइट को एक महीना यूज़ करके देखना, आपको एक महीने में ही अपने अंदर फ़र्क नज़र आएगा। इनमें इन तीनों में से कोई भी एक चीज़ ले सकते हो, केले दूध ले लो, पनीर ले लो या फिर काले चने हैं वो ले लो। ठीक है भाई, ये है आपकी डाइट। अब रही खान पान की बात, तो भाई खान पान वही आपका सात्विक भोजन। ऐसा ना हो गर्मी लेने की वजह से आप मांस मच्छी खा रहे हो, क्योंकि ये चीज़ें गर्म होती हैं। नहीं मेरे भाई, मांस मच्छी बाहर का खाना बिल्कुल नहीं खाना है, सात्विक भोजन ही रहेगा जो नॉर्मल है आपका। ठीक है ना, वही करना है आपको। मांस मच्छी अब ख़त्म हो चुका है, आपकी लाइफ से ख़त्म हो गया है मांस मच्छी खाना। तो जितना दूर रहोगे उतना ज़्यादा बेहतर है और वही फ़ायदे आपको इस नई दिनचर्या से भी मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब बात करूँ आपकी छुट्टी की, हाँ भाई, आप दो दिन छुट्टी ले सकते हो इस दिनचर्या में, ठंड के अंदर। सिर्फ ठंड के लिए है दिनचर्या मेरे भाई, ध्यान रखना। आप दो दिन छुट्टी ले सकते हो, सैटरडे और संडे। दो दिन की आपकी छुट्टी रहेगी। दो दिन आपको ना ही उठना है ना ही कुछ करना है, दो दिन के लिए, सिर्फ दो दिन सुन लो भाई, इसलिए बार बार कह रहा हूँ, सैटरडे एंड संडे।
आप आराम से सो, बिंदास पड़े रहो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। बस दो दिन की छुट्टी रहेगी, बाकी जो पाँच दिन है आपके वैसे ही चलता रहेगा, वही दिनचर्या आपकी होगी जो मैंने बताई है, चाहे नई दिनचर्या हो चाहे उन लोगों के लिए पुरानी दिनचर्या हो जो चार बजे उठ सकते हैं। तो यही भाई, इस दिनचर्या का इस्तेमाल करो। ब्रह्मचर्य की नई दिनचर्या है, बहुत ज़्यादा आपको इससे भी फ़ायदे मिलेंगे, कोई नुकसान नहीं होगा। मेरा खुद का एक्सपेरिमेंट है, मैं भी जनवरी से फरवरी के बीच एक से डेढ़ महीना इसी दिनचर्या का इस्तेमाल करता हूँ, ज़्यादा ठंड होने की वजह से, और कोई नुकसान नहीं होता। तो भाई आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हुई होगी इस वीडियो को देख के बाद, देखने के बाद। तो भाई अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो भाई लाइक करो इस वीडियो को, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को। और अगर भाई मेरे चैनल पर नया है तो भाई सब्सक्राइब करना मत भूलना भाई, और जो घंटे का आइकन दिख रहा है भाई उस पर क्लिक कर दो ताकि मेरे जो भी वीडियो अपलोड हो वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर भाई आपका कोई भी प्रॉब्लम है या आप मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हो तो Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है भाई, Instagram पे फॉलो मारो, वहाँ आप मुझसे पर्सनली बात कर सकते हो, अपने प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो। और भाई हमारा Telegram का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, हमें आप Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हो। तो मिलते हैं अगली बार, धन्यवाद।